जोहार झारखंड, नमस्कार साथियों, आपका अपना YouTube channel Rama math masti में स्वागत है। चलिए ले चलते हैं आपको क्लास की ओर और दिखाते हैं कि JSSC 2019 में पेपर थ्री में ये क्वेश्चन आपको जो दिख रहा है वो क्वेश्चन नंबर 60 में आया था। यहाँ पे हम आपको क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बता रहे हैं, उसके बाद हम लोग प्रैक्टिस सेट भी लगाएंगे। तो चलिए आपको इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन दिखाते हैं। बोल रहा है कुछ लोगों ने एक काम को 18 दिनों में पूरा करने का वादा वचन दिया, ठीक है, लेकिन उनमें से छः लोग गैर हाजिर हो गए और बाकी ने 20 दिनों में काम पूरा किया। लोगों की वास्तविक संख्या कितनी थी? बोल रहा है कि कुछ लोगों ने, मान लो कि कुछ लोगों ने, एक्स लोगों ने, पता नहीं है तो एक्स मान लिए, एक्स लोगों ने 18 दिन में काम पूरा करने का वचन दिया, लेकिन उनमें से छः लोग, जो कुछ लोग थे उसमें से छः लोग गैर हाजिर हो गए, ठीक है, गैर हाजिर हो गए, और बाकी ने 20 दिनों में, और बाकी जो बचा इसमें से इसको घटाने पर जो बाकी बचा वो 20 दिनों में कार्य को पूरा किया। तो बोला लोगों की वास्तविक संख्या कितनी थी, इसको हम लोग सॉल्यूशन करेंगे, वास्तविक संख्या कितनी थी पता चल जाएगा। इसमें इससे अठारह एक्स इक्वल टू बीस एक्स और छः दूना माइनस का एक सौ बीस, बारह जीरो बीस, यहाँ पे माइनस में एक सौ बीस इधर आएंगे प्लस में बीस एक्स, इसको उधर लगेंगे माइनस अठारह एक्स, एक सौ बीस equal to two x, two से इसको काटेंगे तो साठ, यानी एक्स का वैल्यू आ गया आपका साठ। जी ये जो पूछ रहा था लोगों की वास्तविक संख्या कितनी थी, तो वहाँ पे लोगों की वास्तविक संख्या साठ थी। साठ लोगों ने बोला था कि अठारह दिनों में हम काम को पूरा कर देंगे। चलिए ले चलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए दोस्तों ये रहा आपका question number two. Question number two जो कि JSSC 2019 में पूछा हुआ है पेपर थर्ड में, आप चाहें तो जा करके देख सकते हैं। चलिए हम लोग यहाँ पे सॉल्यूशन करते हैं। एक कक्षा में 40 बालिकाएं, अस्मिता जिसका वजन 50 केजी है, एक कक्षा में 40 बालिकाएं हैं, अस्मिता जिसका वजन 50 केजी है, कक्षा छोड़कर चली जाती है अस्मिता। रजनी नामक एक नई बालिका आ जाती है जिसके कारण कक्षा का औसत वजन एक बटा चार के जी बढ़ जाता है। तो बोल रहा है रजनी का वजन ज्ञात कीजिए। एक कक्षा में 40 बालिकाएं हैं, कितने हैं बालिकाएं हैं? 40 बालिकाएं हैं, ठीक है, और कितना 50 केजी के जिसमें अस्मिता है। तो बोल रहा है कि एक नई बालिका आती है जिसका औसत वजन एक बटा चार के जी है, तो रजनी की वजन ज्ञात कीजिए। ये आपको सिंपल क्वेश्चन है जो आपको ये है से आपके एक कक्षा में बालिकाएं जो है वो है। और ये रहा आपका स्मिता का वजन, और ये जो अब उसके बाद आई उसका वजन, ये और इसको गुना करके इसको जोड़ देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए हमको इस इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। चार दहा चालीस, पचास प्लस दस इक्वल टू साठ। ये क्वेश्चन देखने में बहुत बड़ा था, लेकिन ये सबसे सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है। ये सबसे सिंपल क्वेश्चन आपको था। यहाँ पे रजनी का वजन ज्ञात कीजिए बोला, तो रजनी का वजन कितना आ गया, साठ के जी, जो कि आपको B option B right answer है। ये रहा आपका question number third. Question number third जो कि एस एस सी जी डी 2023 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। चलिए इसको भी हम लोग सॉल्व करते हैं। बोल रहा है कि एक खुदरा विक्रेता 10% छूट देने के बाद सत्ताईस सौ रुपया में एक वस्तु को बेचना चाहता है, ठीक है। वस्तु का अंकित मूल्य क्या है, वस्तु का अंकित मूल्य क्या बोला है एक खुदरा विक्रेता 10% छूट देने के बाद, यानी ये 10% है, 10% का मतलब दस बटा सौ, ये से ये कटेगा, यानी कितना आ गया एक बटा दस। दस प्रतिशत छूट देने के बाद सत्ताईस सौ रुपया में बेचता है, दस परसेंट छूट देता है, तो ये आपका नीचे वाला क्या होता है, मार्क प्राइस। अब ये जो छूट दिया वो होता है, ठीक है, ये जो छूट दिया दस रुपया में एक रुपया छूट दिया तो कितना दिया, नौ, और नौ यूनिट कितने के बराबर है, सत्ताईस सौ के बराबर है। छूट देने के बाद सत्ताईस सौ रुपया में, तो यहाँ छूट दिया तो नौ बचा नौ, सत्ताईस सौ रुपया देने के बाद सत्ताईस सौ रुपया में एक वस्तु को बेचना चाहता है, बेचना चाहता है। इससे इसको हम लोग काटेंगे तो नौ तिया सत्ताईस तीन, एक बराबर एक यूनिट बराबर तीन सौ। तो बोल रहा है क्वेश्चन में वस्तु का अंकित मूल्य क्या है, मतलब मार्क प्राइस क्या है, तो मार्क प्राइस था दस रुपया, तो यहाँ पे दस यूनिट बराबर कितना होगा, तो तीन सौ गुना दस बराबर तीन हजार आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिर से आप देखिए, एक खुदरा विक्रेता दस परसेंट छूट देने के बाद दस परसेंट छूट देता है, उसके बाद दस परसेंट छूट दिया तो दस रुपया मार्क प्राइस था, एक रुपया छूट दिया दस में तो कितना बचा, नौ रुपया, नौ रुपया बचा। अब नौ रुपया छूट देने के बाद, मतलब छूट देने के बाद नौ बचा, सत्ताईस सौ रुपया में एक वस्तु को बेचता है, कितना में छूट देता है तो नौ बचता है, तो सत्ताईस सौ रुपया में बेच देता है। इसको काटेंगे तो एक यूनिट का कितना आ गया, तीन सौ रुपया। अब बोल रहा है कि वस्तु का अंकित मूल्य क्या है, तो अंकित मूल्य मतलब मार्क प्राइस दस रुपया था तो दस रुपया था तो दस एक यूनिट के तीन सौ, तो दस यूनिट के कितना होगा, तीन हज़ार रुपया। तो ये आपका राइट आंसर बी होगा।
चलिए ले चलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की। ये रहा आपका question number four. Question number four जो कि एसएससी जीडी में ये बार बार क्वेश्चन पूछा हुआ है और JSSC सीजीएल में आया हुआ क्वेश्चन है। चलिए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन बोल रहा है कि दो संख्याओं पाँच अनुपात चार के अनुपात में है। दो संख्या है जो चार, पाँच और चार के अनुपात में है, ठीक है। यदि पहली संख्या का चालीस प्रतिशत एक सौ बीस है, यदि पहली संख्या का चालीस प्रतिशत एक सौ बीस है तो दूसरी संख्या का साठ प्रतिशत कितने के बराबर होगा। सबसे पहले दो संख्या है, फाइव एक्स मान लो ये फोर एक्स, ठीक है। उसके बाद यदि पहली संख्या का चालीस प्रतिशत एक सौ बीस के बराबर है, यहाँ पे देखते हैं पहली संख्या ये है, दूसरी संख्या ये है, ये है फर्स्ट संख्या, ये है सेकेंड संख्या। पहली संख्या यहाँ बोला यदि पहली संख्या का चालीस प्रतिशत मतलब पहली संख्या फाइव एक्स का मतलब गुना चालीस प्रतिशत मतलब चालीस बटा सौ कितना है, एक सौ बीस है, बराबर एक सौ बीस। फिर से सुनिए, करा दो संख्याएं पाँच अनुपात चार के अनुपात में है, दो संख्या है फर्स्ट और सेकंड दोनों जो कि अनुपात में है, ठीक है। तो हम लोग मान लिए फाइव एक्स फोर एक्स। अब उसके बाद बोला यदि पहली संख्या का चालीस प्रतिशत एक सौ बीस है, यदि पहली संख्या ये है इसका चालीस प्रतिशत मतलब चालीस बटा सौ कितना के बराबर है, तो एक सौ बीस है, ठीक है। तो यहाँ से कुछ निकलेगा, ये जीरो से ये जीरो खत्म, ये जीरो से ये जीरो खत्म हो गया। चलिए ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर फोर। ये भी JSSC सीजीएल और JSSC जीडी में भी पूछा हुआ क्वेश्चन है। चलिए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन बोल रहा है कि दो संख्याओं पाँच अनुपात चार के अनुपात में है, दो संख्या पाँच और चार के अनुपात में है, यदि पहली संख्या का चालीस प्रतिशत एक सौ बीस है तो दूसरी संख्या का साठ प्रतिशत किसके बराबर है। मान लेते हैं, चलिए अब सॉल्व कर दें इसको। दो संख्या पाँच अनुपात चार के अनुपात में, ये है फर्स्ट संख्या, अब यहाँ पे ये है फोर एक्स, इसको मान लो सेकेंड संख्या। दो संख्याएं हैं, दोनों अनुपात में है। यदि पहली संख्या का यदि पहली संख्या यानी फाइव एक्स का मतलब गुना चालीस प्रतिशत मतलब चालीस बटा सौ कितना है, एक सौ बीस है, बराबर एक सौ बीस। यदि पहली संख्या पहली संख्या फाइव एक्स का चालीस प्रतिशत का मतलब गुना चालीस प्रतिशत मतलब चालीस बटा सौ एक सौ बीस है, ठीक है। तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, ये से ये कट कटेगा, उसके बाद पाँच दूना दस, दो से दो दूना चार, यानी यहाँ पे टू एक्स इक्वल टू एक सौ बीस, तो एक्स इक्वल टू इसको काटेंगे तो आएगा आपका साठ। अब यहाँ पे पहली संख्या पाँच गुना साठ बराबर छः पच्चीस तीस, तीन सौ, ये पहली संख्या हो गया। दूसरी संख्या फोर एक्स है यानी फोर इंटू सिक्सटी, छः चौका चौबीस, दो सौ चालीस हो गया। दोनों संख्याएं निकल गए। बोल रहा है अब तो दूसरी संख्या का साठ प्रतिशत किसके बराबर है, पहली संख्या ये है और दूसरी संख्या 240 आया, और 240 का 60 प्रतिशत मतलब साठ बट्टा सौ, ये जीरो से ये जीरो, ये जीरो से ये जीरो कट गया। अब यहाँ पे गुना करेंगे, छः चौका चौबीस के चार, छः दूना बारह और दो चौदह, एक सौ चौवालीस। दूसरी संख्या का साठ प्रतिशत एक सौ चौवालीस के बराबर है, जो कि आपका ऑप्शन सी को फॉलो करता है। तो चलिए ले चलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए दोस्तों ये रहा आपका question number five. Question number five आपको बोल रहा है कि यदि तीन पुरुष या चार महिलाएं प्रतिदिन चार सौ अस्सी रुपया कमाते हैं तो पांच पुरुषों और सात महिलाओं की एक दिन की आय कितनी है। आपको ऑप्शन दिया हुआ है, ये आपका क्वेश्चन है, आप चाहे तो सॉल्व कर सकते हैं। चलिए हम सॉल्व करते हैं इसको। बोल रहा है कि यदि तीन पुरुष, यदि तीन पुरुष या फिर चार महिलाएं, दोनों का निकालते हैं। अगर तीन पुरुष काम करता है तो चार सौ अस्सी रुपये प्रतिदिन, मतलब कि एक पुरुष का हम लोग को निकालना है तो कैसे निकालेंगे, तीन मेल इक्वल टू चार सौ अस्सी, ठीक है। तो एक मेल बराबर पुरुष बराबर कितना, इससे इसको काटेंगे तो सोलह तिया अड़तालीस, एक सौ साठ, मतलब एक आदमी एक दिन में एक सौ साठ रुपया कमाता है। अगर महिलाएं का निकाले तो क्या होगा, फोर वुमेन्स चार सौ अस्सी रुपया मिलकर के कमाते हैं, तो एक वुमेन्स कितने कमाएंगे, बारह चौका अड़तालीस, यानी एक सौ बीस रुपया। अगर एक पुरुष, एक पुरुष एक दिन में एक सौ साठ रुपया कमाता है और एक महिला एक दिन में एक सौ बीस रुपया कमाता है, हम लोग एक दिन का दोनों का निकाल लिए। अब बोल रहा है तो पांच पुरुषों और सात महिलाओं के एक दिन की आय ज्ञात कीजिए। एक दिन की इसलिए निकाले क्योंकि एक ही दिन के पूछ रहा था, हम लोग के महिलाओं, पुरुषों महिलाओं के एक दिन के पता चल गया। तो बोल रहा है तो पांच पुरुषों, पांच पुरुष मेल और सात महिलाओं, सात वुमेन्स की एक दिन की आय कितनी होगी? पाँच मेल मतलब पुरुष, यानी 160 रुपया एक दिन के, तो पाँच दिन के कितना हो जाएगा, जोड़ कर लेंगे। सात वुमेन्स, एक वुमेन्स 120 पे, तो सात का 120 से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब देखेंगे सोलह पच्चे अस्सी, आठ सौ प्लस बारह सत्ते चौरासी, आठ सौ चालीस, यानी कि आठ आठ सोलह सौ चालीस। पांच पुरुषों और सात महिलाओं के एक दिन की आय कितनी होगी? तो 1640 रुपया होगी, जो कि ऑप्शन नंबर डी आपको दिख रहा है। इस तरह के आप क्वेश्चन पढ़ना चाहते हैं तो आप Rama math masti YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए और अपने सारे दोस्तों को भी शेयर करें, ताकि उन लोग को भी तक प्रीवियस ईयर excise Constable का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन को देखने को मिले। चलिए, थैंक.